आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार देश भर में रोजगार मेले का आज़ा ने कटतर हजार युवाओं को सरकारी नोकरी बोदी सरकार के नौ साल पूरे भाजबा की छेत्री कारसमती की बैठर 17 मैं से होने वाली कारेकों पर होगा मंतर सियम योगी ने दी राजी कर्मियों को सौगा चार परशद महिंगाई बत्ता विर्दी के प्रस्ताव को मंजूरी दी यूपी में गर्मी का चुट्टियों का एलान बीस मई से पंदर जून तक बंद रहेंगे स्कूल पेसिस रिक्षा परसाथ सचीव प्रताब सिंग बगेल ने दिया दिश लखनों में अपराद पर रंकुछ लगाने के लिए पुलिस ने चलाया बहां चेकिंग अभियान बिना हेलमेट बाइक चलाने पर खाटा चला नमस्कार आप देखनें प्रैम टीवी मैं हूं मरीश बदोरिया शुरुआत करते हूं तर अपदेश की खबरों से युवां को सरकारी नौकरी देने के अभियान के तहट मंगल वार्गो पांचवा प्रहान मंतिर रोजगार मिला अउजित किया गया तेजबर में 45 शहरों में काईकरा मौजित किये गए हैं जहां वर्चुली माद्यम से प्राण मंतिर नहरी मोदी ने 41,000 युवां को न्युक्ति पत्र वितिन किये इस दोरान काईकरा को संबोधित करते हुए प्या मौदी ने कहा कि हमारा लक्ष है कि युवां को रोजगार देना इसके अलावा आज नौकरी में बस्ता चार खत्म हुआ है और सरकाई नौकरी की प्रक्रिया अब असान हुई है बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा कर रहे हैं देश में आ रहा विदेशी निवेश हो या फिर भारत से रिकॉर्ड एक्सपोर्ट ये देश के कोने कोने में ये राशी भारत को दुनिया का मैनुफेक्टरिंग हब बढाने के साथ ही लाखों युवाओं को रोजगार में भी सहायता करेगी साथियों भारत के युगाओं के पास अलग-अलग सेक्टरस में काम करने की स्कील रहनी बहुत जरूरी है इसके लिए देश में उच्च सिक्षा संसानों काउशल विकास संसाना का भी युद्च स्तर पर निर्मान हो रहा है बहुचवा के चैस संग ठनाफमक छेत्रों की छेत्री कारसमती की बेड़क 17 से 19 मई तक होगी कारसमती में आगामी लोग सवाचुनाओ की शुरुवाती तैयारियों को लेकर मोदी सरकार 2.0 के 9 साल का कारिकार पूरा होने के उपलक्ष में होने वाले कारिकरमों की रूप रेखा पर मंतन होगा बहुचवा के प्रदेश महामंतरी गोविन नरान शुकला ने बताया की 17 मई को पश्यमी एवं काशी 18 मई को बरच और गोरकपुर और 19 मई को अवद और कानपुर छेथ की कारसमती की बैठक होगी नगर निकाए चुनाओ नतीजों की घोशना के बाद एक तरफ बीजेपी ने जस्न का महल है तो वहीं दूसी तरफ सपा अध्यश अकले श्यादो लगातार बीजेपी पर निकाए चुनाओ में बैमानी और धानली का आरोब लगाते नजर आ रहे हैं हाली में उनका एक बैान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर चुनाओ आयोग प्रशासन और अधिकारी सब बैमान हो जाएंगे और बीजेपी के इशारे पर नियम कानूर और सम्विधान की धज्या उड़ेंगी तो आप उमीद कर सकते हैं कि जन्ता को न्याय कैसे मिलेगा और जो निकाये चुनाओं में थे अधिकारियों ने अगर बैमानी नकी होती और जिस तरीके से जगे जगे से सूचना है मिल नहीं है अधिकारी खुले आम हस्ता छेप कर रहे हैं बोर्टर लिस्ट से लेकर के सरकारी कर्मचारियों का बेवहार और सरकार का दवाव ये बता रहा है कि आने वाले समय में भारतिय जन्ता पार्टी न केवल जहां करनाटक से साफ हुई है उत्तरपदेश या अन्य राजों से भी भारतिय जन्ता पार्टी का सफाय होगा इस कवर पर हमाई समाथ आता विबान शो मासा जोड़ चुके हैं विबान शो अखले स्यादों ने बीजे पी पर हमला बोला है और निकाय चुनाओं में धानली का रोप लगा है क्या कहेंगे आप विबान सू से हमारा संपर्क शायद टूट गया है जी टूटी वरनसी में जी टूटी सम्मिट के दूसरे शर्ण का आउजन 11 से 13 जून तक होगा इसमें दुनिया के जी टूटी बीस में शामिल देशों के विदेश मंतरी और डेलिगेट शिर्कट करेंगे उनका काशी में स्वागा सीम योगी अधितनात करेंगे नर्देसर इस्थित होटल ताज में भोजन करेंगे वेश मंतरी एस जैसंकर के अलावा राज सरकार के मंतरी केंदवा प्रदेस सरकार के वरिश्ट अफसर भी सरकत करेंगे किशी विशशगों की पहली बैटक के लिए जिला परशासन सहर को अलग थीम पर सवारेगा शहर में हुई लैंड इसकेपिंग लाइटिंग के साथ ही शहर को खुबसूरत बनाय जा रहा है वरा नसीम जी 20 के मेहमान 8 जून से आना शुरू हो जाएंगे और 10 जून तक सभी डेलिगेट्स कासी पहुचेंगे 11 जून को विदेश मंतरी जैसंकर की अधर्शक्ता में कायकम का आगाज होगा इसके बाद तीम अधारी विश्यों के प्रस्ताव रखे जाएंगे 12 जून को बड़ा लालपूर इस्थित टेड फैसिलिटी सेंटर में विकास मंतरियों की बैठक होगी योगी सरकार के सरकारी कर्मियों का महंगाई भत्ता और पेंशनों में महंगाई रहत में 4 प्रस्त की विश्यों के प्रस्ताव को मन्जूरी दे दी है जहां सरकार एक जन्वरी 2023 से 4 प्रस्त की बड़ी दर से महंगाई भत्ता और महंगाई रहात देने जा रही है इसी वर्दी के बाद कर्मचारियों और पेंशनों का डिये और डियार 38 से बढ़कर 42 प्रश्चत हो जाएगा मुक्रमंतरी ने डिये में वर्दी के प्रस्ताओं को मंजूरी दे दी है डिये डियार में बड़ोतरी से 16 लाख राज कर्मचारियों और 11.5 लाख पेंशनों को फायदा होगा कि इस सरकार ने 24 मार्च को अपने कर्मचारियों वा पेंशनों के डिये 42 प्रश्चत किया था अब राज सरकार भी अपने कर्मचारियों और पेंशनों का डिये और डियार चार प्रश्चत बढ़ाने जा रही है गाजियाबाद में दूसरे दिन भी वकीलों का फर्जी अफायार को लेकर हरताल जा रही है वकीलों ने एक बार फिर गाजियाबाद कमिंशनरेट का घेराफ किया रोट को जाम कर पुलिस बेरिकेडिंग को भी तोडने का प्रयास किया इस दौरान भारी पुलिस बल्ब को तयार किया गया था वकीलों ने परतकारों के साथ अबदता भी की जिसका वीडियो बनाने पर परतकारों के मुबाइल फोन तक तोड़ दी गए आपको बता देंगी सीपी अजा मिशा के खिलाफ अधिवक्ताओं का पताचन जारी है अधिवक्ताओं की हरताल जारी है जिसमें अधिवक्ताओं के साथ अबरता भी की गई है जिसमें उनके मुबाइल तक तोड़ दी गए है पेरिकेडिंग के माद्यम से वकीलों को रोकने का प्रयास किया गया लेकिन इसके बाद भी वो वकील गाजियाबाद में दुश्य दिन भी वकीलों का फर्जी एफ आई आर को लेकर हरताल जारी है वकीलों ने एक बार फिर गाजियाबाद कमिस्टरेट का घ्राव किया आपको बता नहीं कि रोट को जाम कर पुलिस बेरिकेडिंग को भी तोड़ने का प्रयास किया गया अधिवक्ताओं में भारी आक्रोश है जिसको लेकर वो रोट पर आ गया हो कमिस्टरेट का घ्राव कर रहे हैं इस खबर पर हमाँ समधाता परवीन जूट चुके हैं परवीन आकीर पूरा मामला क्या है अधिवक्ता कमिस्टरेट का घ्राव कर रहे हैं और बकायदे पुलिस के बेरिकेडिंग लगाने के वावजूद भी ये उनका प्रदस्द थमने का नाम नहीं ले रहा है देगे मनी साब को बता दूँ इसकी सुरुआत कैसे हुई है क्योंकि से पहले एक फायर को लेकर वकीलों में कही ना कहीं बात्चीश चल रही थी जिसमें पुलिस के तरफ से आरोप लगाय जा रहे थे कि उनकी फायर दर नहीं कि जा रही है जिसके बाद पुलिस और वकीलों के साथ जिस्तरा एक कहा सुनी जिसमें गाली गरोस के मामले ने पर किशी वकीलों काफी उग्र हुए उसके बाद पुलिस स्थाने में उपलाप लगब्स चार दिता रहे नाम जग रिपोर्टरश की गई है तो वहीं आगर तो सब्सक्राइब करने लगा उसके बाद कल इस तरह से धरना प्रजर्शन किया गया कमिश्रेट गाजयाबाद का घ्राव का किया गया वकीलों के तरफ से आज दूसरा दिन है वकीलों का और पूरा जो जितना भी कह सकते हैं जो है वहां गाजयाबाद कर पूरी तरह से खब पड़ा हुआ है अलागी वकील जो हैं वह काफी उग्रिव होते हुए दिखाई दिये उन्होंने का प्यास किया गया उसके बाद जो आम जन्मानत से उनके साथ भी वह ने गलत बिवार किया और बात करें मीडिया कर्मिश जो पूर्स है पुलिस के दरब पे वह काफी पड़ा दी गई है गाजयाबाद में यह दूसरा दिने वकीलों का जो दूसरे दिन भी अभी भी हर्ताल पर वकिल बैटे हुए जी मनिश परविन हर्ताल कर रहे हैं ठीक है अपनी आक्रोश दिखा रहे हो भी ठीक है लेकिन सरकार संपत्यों को नुक्सान पहुचाना उसके बाद पत्कारों के मुवाइल चीन के तोड़ देना उनके साथ अबत्ता करना जी कहा तक आप सही इसे मानते हैं और पुलिस के दौर अभी तक क्या करवाई की गई है इस पर बिल्कुल देखिए आप बदा दुमनिस की लगबग इसे पहले भी है वकीलों ने एक हंगामा किया था जिसमें की पद्रकार समेट और कई लोगों को चोटे भी आई थी कहीं न गई इस तरीके का ये गाजयबा से पहली बार वाक्या नहीं है ये पहले भी इस तरह से हो चुका है लेकिन आप पुलिस परिशाचन वहां पर बन परिशन करते हैं इस तरीके का महल क्रेजना हो जिसने की जनता को दिक्कत हो आम जल्मानस को दिकत हो और पत्रकारों के साथ जो अबदर अबर्टरता की गई उन्सेसाथ गाली ग्रोज की गई उनके मॉबाइल भी शीने गए तो यह कहीं ना कहीं ठीक नहीं है जिसको लेकर परिशनेट जो गाज्यवार ने वह कहीं थोड़े दिर में एक्शन में आएंगे और पहुत अच्छा है कि आगे क्या तैसला करते क्यूंकि वकील हमेशा से वकीलों का पढ़ा भारी रहा है वकील जब-जब अधरने प्रक्रशन को देते जब-जब उन्होंने हंगामा किय पर फिर पर चल रही पतनी साइशता परवीन के खिलाफ लुकाउट का नोटिस जारी हुआ है लुकाउट नोटिस जारी होने के बाद अब साइशता परवीन विदेश नहीं भाग सकती। फिलाल पुलिस भी साइशता परवीन की तलाश कर रही है दरसल उमेश पाल शुटाउट केस में अरोपी साइशता परवीन पर पचास सहर रुपए का नाम भी रखा गया था। साचता परवीन के साथ ही पांच-पांच लाग रुपए के नामी शूटर साबिर और बंबाज गुड़ू मुस्लिम के खिलाफ लुकाउट सर्कुलर जारी किया गया है। फिलाल लुकाउट नोटिस की सूचना देश में सभी इंटरनेशनल एर्पोर्ट और बंदरगाहों को भीजी गई है। ऐसे में अब हुआई और जल मार्ग से साचता परवीन और उसके सूटर विज़ेश नहीं जा सकेंगे। बुलन शहर में महिला पहलवानों के समर्थन में भाकियों कारकरताओं ने मशाल जलूस निकाला है। जलूस से जंक्शन तक ये मशाल जलूस निकाला गया। जो देश के पहलमान बैटे हुए है। और ग्रजबूसर सिंग्य पासको एक्ट में भी ग्रफतारी नहीं हो पा रही है। इसके बावजूद उसके ब्रोद में आज भारते किसान यूनियन टिकेट मसाल जलूस के साथ पूरे जंक्शन सहर के अंग्शन इसके बावजूद भी अभी तक पहलवान लगातार अपना धरना पदर्शन कर रहे हैं। जलूस में शामिल हुए हैं कारकरता उन्हें की है नारे बाजी और मशाल जलाकर उन्होंने अपना आक्रोस वेक्ट किया है। गुर्णा में सफ़ा के पूर्फ चेर्मेन समीम अच्छन ने निकाह चुनाओ को लेकर बीजेपी विधायक पर गंभीर आरोप लगाए हैं। अरुप लगा है कि विधायक ने पहले बूत को कैप्चर किया इसके बाद मदगर्णा के दिन फरजी तरीके से परशासन की मिली बगट से इन्वैलिड वोट कराने का काम किया। इस्थानी पुलिस और विपक्ष की मिली बगट से चुनाओ में दस दिन से लगातार दवाब बना जा रहे थे। बताने की निकाह चुनाओ में हुई दांदली को लेकर जिला परशासन की शिकायत करने के बाद भी अभी तक कोई भी कारवाई देखने को नहीं मिली है। इसे शेहरी लक्षन बित्वान हो तब उनका परसीमन किया जाता है। उसको बिल्कुल ताग पर रख़र सिर्फ हिंदू और मुस्लिम इन ओटों को निगाह में रखते हुए परसीमन किया जाता है। उसमें हम लोगों ने अपत्ति की सारी अपत्तियों को दिला प्रशासन ने मिताज दिया। और जो अस्थानी विलायत और लखनों में पुलिस कमिशनेट और डी सी पी के निदिर्शों के तहे चेकिंग अभ्यान चला जा रहा है। प्रादिक गटाओं पर लगाम लगाने के लिए ये अभ्यान चला जा रहा है। लगबग सभी ताना चेतरों में हर एक घंटे में पॉाइंट बदल का चेकिंग की जा रही है। प्रभारी निर्शक, सहादत, गंज के नित्रत में भारी पुलिस बल के साथ चेकिंग चल रही है। चेकिंग के दोड़ान कम उमर के युवाओं को खास तोर पर चेकिंग की जा रही है। बिना हेलमेट लगाने वाले तीन सवानियों को बैठाने वालों पर भी चलान किया जा रहा है। चुनाव प्रवंदन में कुछ कमी रहने के कारण इस बार उन्हें सफलता नहीं मिल सकी। नगर की जनता ने उन्हें अच्छा समर्थन दिया और आगे और बैतर समर्थन मिलने की उम्मीद रहेगी। कारवाई करेगी संग्याद के अपने कारकरताओं क्या संदेश नहीं है। हमारे कारकरताओं का मेरा इस पर संदेश राजकुमार दुवे आपके बीच में है, आपके बीच में रहेगा। एक एक कारकरताओं के साथ राजकुमार दुवे खड़ा है। राजकुमार दुवे उस एक कारकरताओं के साथ हमीजा खड़ा है। औरया में सौच के लिए गई किशोड़ी के साथ दुशकर्म का मामला सामने आया, बताए जा रहा है कि पार्स के गाउं के लड़के ने खेत में ले जाकर दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया। पीड़ा लड़की के परिजोनों ने पुलिस को सूचना दी, इसके बाद पुलिस के अधकारी घटना सतर पहुंचे और मामले की जान पे जुट गए। पुलिस के लड़की के साथ बुरा काम हुआ है और उसको अपले उठा करें लेजा के खेत में बुरा काम किया गया। इस सुचना पे हमनों पुले घटना सब्सक्राइब के लिए। वादी दोरा उससे घटना समधित तारी लिख कर दी जा रही है। मोल्जम के गिरहतारी उसके टीम गठित की गई है। इतासिर मोल्जम के गिरहतार के लिए जाएगा। साथे साथ पीड़ता को मेटकल के लिए भी नेमानों साथ उसको कारवाई करें बीजा जाएगा। ख़ब बुलंद शर्थ है, जहां वर्द महिला के लूट के बाद हत्या कर दिये। बता जा रहा है कि 82 साल के वर्द महिला अपने घर में सो रही थी। रात को लूटरों ने घर में गुसका लूट के बाद हत्या को अन्जाम दिया। रिटेरो कान में कुंडल पैरों की पाजेव और मुबाइल लूट ले गए बटक कर बेटे ने पुलिस को घटना की सुचना दी जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंच कर जान शुरू कर दी फिलाल पुलिस एक संदित वक्ती को राचत में ले लिया है और उससे पूछताच की जा रही है है अड़ोकेट है वो गड़ में और इनके जो छोटे वाले बेटे गाजियावाद कंट्रेक्शन में नौकरी करते हैं और यह माता जी अपने घर में जैसा डेली सोती थी प्रदम दरश्टे का लगता प्रदान जी किस तरी कि यह हत्या की गई है इनके पास से इनके जो पै दिवार पूद के दरवाजा कोला है जब इनके देखा थे इस हालत में मिली है और इनके जो नजेवार पैन लगा था पैरों में थी चांदी की पाजेव और जो कानों में और नाक में सौने के कुंदल और नच्ट थिलांग वोगरा वो सब गया थी और चोट लगी हुई है मॉबाइल गाया थे जिए हाँ लूट के बाद हट्क है लूट है दोना है फैदाबाद की जवार कलोनी के सामने खुले आम शराब पीने का मामला सामने आया है पुलिस गस्त के वावजूद भी शराब पीने के शौकीन सड़क पर सड़ा पीते नजर आ रहे हैं जिस कारण मॉबाइल साधा समयधारता मफएदाबासे मनोज जूठ dependency है मनोज दुकान के बाहर खुलियाँ पिलाए जा रही शराब और शराब पिने वाले दुकान के बाहरी रोट पर ही शराब पीते नजर आ रहे हैं जिसके वाँ काकी समस्चाओं के सामना करना पढ़ रहे हैं बुष्ब करती है जाती है जो महिला हों निकलती है उनका हो लिकलना है वह पिसके लोगता है और पराब की जो लोग किते हैं वो पहिना कहीं गहर कानूनी है जिन पर पुलिस को नजर रखनी चाहिए और आखिर पुलिस परसासन इस तरह की वीडियो वाइरल होने के बाद भी कोई कारवाई नहीं करता जी मनोज उस शेहत की पुलिस ने अब तक इसकी इस पर कोई कारवाई क्यों नहीं करी जबकि ये मामला पूरा संग्यान में रहा होगा मनोज क्या आपने संबंदित ठाना प्रभारी से संबंद में बातचीत करी कोई मनोज अगर कारवाई की जाती तो ये समय ये देखने को ना मिला होता फिलाल ये पूरा कानी पूर्टी जैसा पूरा महौल बना जा रहा पुलिस के माद्यम से फिलाल इस खबर पर जुड़ने के लिए मनोज आपका बहुत रन्यवाद लखनों के नाका थाना छेट के अंतरगर देसी ठेका के पास ठेकेदार ने जुवा को लाटी डंडो से बेरहमी से पीटा है बीच रोट पर डंडे से मारने का वीडियो भी शोशल मीडिया पे तेजी से वारल हुआ वहीं इसी बीच रोट पर लाटी डंडो से मार पीट से साफ जाहिर होता है कि दबंगों को पुलिस कोई खौफ नहीं रहा फिलाल पुलिस इन पर कारवाई करती है या नहीं करती है शहर में दबंगों का आतंग बरकरार रहता है या नहीं रहता है ये देखने वाली बात होगी इस कबर पर समालता मुहम्मद अबै समासा जूट चुट चुके हैं मौमद ठेकेदार ने यूवक की बेरहमी से पिटाई करी है और बकाएदे ये शोशल मीडिया पे ये वीडियो बे वाइरल हुआ है अब तक क्या कारवाई की गई है जी देखे बिल्कुल आपको बतादें के नाका थाना चेतर का ये वीडियो है और ये रानी गंज जो है नाका थाना चेतर के अंदर रानी गंज है उसका वीडियो है रात में ठेकेदार जो है उसने मारा है यूवक को बेरहमी से बीच रोड पर उसके बाद कारवाई की अगर हम मनी जी बात करें तो कारवाई जैसी पुलिस को पता चलता है ये वीडियो वाइरल होता है और ये जो पुलिस ने कारवाई किया तुरंत तर्काल दोनों को पकड़ा है और फिलाल दोनों को पकड़कर जेल भेज दिया है जी मनीश मुहमद आखिर इस यूवक को पीटा क्यों गया है जी देखें आपको बता देएं कि ये शराव का जो ठेका है उसी को लेकर यहां पर आपस में विवाद हुआ था इन लोगों में कहा सुनी हुई थी जिसके बाद ये चीज जो है सामने नहीं पूरी तरीके से आप आई है कि क्या असल में मामला था लेकिन मामला जो जाच परताल के बाद जो पता जला है वो ये है कि शराव का जो ठेका था उसको लेकर यहां पे इन लोगों में आपसी कहा सुनी हुई थी उसके बाद जो है इन लोगों ने इसको मारा है बीच रोट पे मारा है तो उसके बाद पुलिस सतर कुई है पुलि पुलिस ने आत्मत्या करार देकर घटना को निप्टाना चाहा है लेकिन परिजन शुरुआ सई हत्या की अशंकाओं पर लगातार जोर दे रहे हैं। इसी को लेका सेक्डों लोगों ने स्पी आफिस का घेराव कर दिया जिसके बाद पुलिस ने जांच का आशोशन दे कर मामला शांत कराया। वहीं सियो महराजगंद ने बताये कि पहिजरों ने जिर बिंदों को जांच में शामिल करने को कहा है उसके अधार पर दुबारा जांच कराई जाएगी। पूरा मामला महराजगंद थाने चेत का बताया जा रहा है। फिला उतर प्रदेश की ख़़़ों बस इतना है देश प्रदेश की ख़़़ों के लिए देख्ते रही प्राइम टीवी नमस्कार। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार। प्राइम टीवी नमस्कार।